प्रिय विद्यार्थियों, नमो नमः। मैं रश्मि अग्निहोत्री shipra vidyalaya से संस्कृत की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। हम द्वादश पाठ अर्थात पाठ बारह का अध्ययन करते, कर रहे थे, जिसमें Maharshi dadhichi का हमने अध्ययन किया था। यह इसका पार्ट टू है। आगे हम पढ़ते हैं अगले भाग, आगे के भाग में कि किस तरह से जो देवता है वो भगवान विष्णु के पास मदद के लिए गए और उन्होंने बताया कि किस तरह से दानवों की सेना ने उन, उनके सभी शस्त्रों को नष्ट कर दिया है और भगवान विष्णु से वो रक्षा के लिए भगवान विष्णु से अपनी रक्षा के लिए कहते हैं। भगवान विष्णु उवाच भो देवः। भगवान विष्णु कहते हैं कि हे देवः, इदानी Maharshi dadhichi सर्वेषां ऋषीणां शिरोमणि वर्तते। भगवान जो दधीचि हैं वो सभी ऋषियों के शिरोमणि हैं, अर्थात सभी ऋषियों में अग्रणी हैं। शिरोमणि अर्थात सर्वश्रेष्ठ, शिरोमणि अर्थात सर्वश्रेष्ठ, है ना। तपो व्रतोप व्रतोप वासः तप, तपसा च तस्य महात्मनो देवः पावनः संपन्नः। और व्रत तप करके, है ना, व्रत और तप करके उन महात्मा की जो देह है वो पवित्र हो गई है। तस्य देहस्य अस्थि भी यदि व्रजस व्रज व्रज वज्रस्य, यदि उनकी अस्थियों से वज्र निर्मित किया जाए, वज्र एक प्रकार का गदा, एक शस्त्र है, तो यदि उनकी अस्थियों से, हड्डियों से वज्र वज्र बनाया जाए, वज्र का निर्माण किया जाए, भवे तर्हि तेन वज्रेण वृत्तासुरस्य वधम संभव अस्ति। और उस वृत्तासुर दानव का उस वज्र से ही वध, वध अर्थात मृत्यु, है ना, ना, नाश, उसका नाश उसी वज्र से संभव है। अतः सत्वरम गत्वा ताम महर्षि तद देहाम याचत। और तब सभी जो भग, सभी जो थे वह गए और ऋषि के पास जाकर उन्होंने याचत याचना की। सह ऋषि ऋषि धर्मस्य मर्मज्ञो वर्तते, और वह ऋषि धर्म मर्मज्ञ थे, है ना। भगवान विष्णु कहते हैं कि सह ऋषि धर्मस्य मर्मज्ञो वर्तते, वह ऋषि धर्म के मर्मज्ञ है। ऋषि खलु का परोपकार ऋणो भवति, और जो ऋषि हैं वो परोपकार करने वाले होते हैं। वह स परोपकार परोपकारार्थ, परोपकार के लिए अवश्य ही अपना देह दे देंगे। वो अपने शरीर को अवश्य दे देंगे परोपकार के लिए, धर्म की रक्षा के लिए। भगवतो विष्णु आदेशेन देव महर्षि दधीचे समीप गतवन्तः। जो देव थे वो महर्षि दधि दधीची के समीप गए भगवान के भगवान विष्णु के आदेश से। तत्र गत्वा ते वृत्तासुरस्य अत्याचारं वर्णित्वा तद्वधाय महर्षि देहम अयाचन। और वहाँ जाकर उन्होंने वृत्तासुर के अत्याचार का वर्णन किया और महर्षि से देह की, उनकी देह की याचना की। दधीची उवाच, भो देवः, दधीची ने कहा कि हे देव, यो नरः शरीरम क्षणभंगुरम मत्वा मत्वा अपि सनातनस्य धर्मस्य पालनं न करोति, सः सर्वदा निंदनीयो भवति। ऋषि कहते हैं कि जो मनुष्य शरीर, यह जो नर शरीर है है ना, मानव शरीर है, यह क्षणभंगुर होता है। क्षणभंगुर अर्थात पल में नष्ट होने वाला, है ना, नश्वर है शरीर। तो यदि सनातन धर्म की रक्षा के पालन के लिए पालनम ना करोति, इसका पालन नहीं करेंगे, सह सर्वदा निंदनीयो भवती तो सर्वदा ही निंद, निंदा का पात्र बनेंगे, निंदा होगी, है ना। नदी वृक्षादयो जड़ पदार्थापि ता स्वार्थिनाम निंद निंदंती। ऋषि कहते हैं कि निंदा का पात्र बनेंगे, है ना? तो सदा, सर्वदा ही उसकी निंदा होगी, वो निंदा का पात्र बनेंगे। नदी वृक्ष दयो जड़ पदार्थो अपि ताम स्वार्थिनाम निंदती। अर्थात नदी, पेड़, जड़ पदार्थ भी उस स्वार्थी की निंदा करते हैं, क्योंकि बच्चों, प्रकृति तो खुद परोपकारी होती है है ना? दूसरों पर परोपकार करती है। वृक्ष तो स्वयं अपने, अपना सर्वस्व जीवन मनुष्य को दे देते हैं। तो यह खलु प्राणिनाम शोके शोकम हर्षे हर्ष च अनुभवती सा एव प्रशंसनीयो भवती। वो कहते हैं कि वह ही जो प्राणियों के दुख में दुख, खुशी में खुशी का अनुभव करता है। दुख शोके शोक अर्थात शोक अर्थात दुख और हर्ष अर्थात प्रसन्नता, खुशी। तो जो मनुष्य प्राणी की खुशी में खुश होता है और दुख में दुख का अनुभव करता है, वही प्रशंसा के योग्य होता है प्रशंसनीय होता है। अतः देव कार्य के लिए शरीर छोड़ते हुए लेस मात्र भी मुझे पीड़ा नहीं होगी, है ना? अतः देव कार्याय, देव कार्यों के लिए, देवताओं के कार्यों के लिए शरीर मुचतो शरीर का त्याग करने में लेश मात्र भी, जरा सा भी मुझे व्यथा न भविष्यति, दुख नहीं होगा। एवं मुक्त त्वा Maharshi dadhichi भगवंतम ध्यानम स्वदेहम अत्यजत। ऐसा कहकर Maharshi dadhichi ने भगवान का ध्यान करते हुए अपने, अपनी देह का त्याग कर दिया। किसने? भगवान दधीचि ने ऐसा कहकर अपनी देह का त्याग कर दिया भगवान का ध्यान करते हुए। देव शिल्पी विश्वकर्मा तह अस्थि भी, और जो देव शिल्पी देवताओं के शिल्पकार जो थे वह विश्वकर्मा जी ने उन अस्थियों, अस्थियों से वज्रस्य निर्माणम अकरोत्, एक वज्र बनाया, वज्र गदे के समान अस्त्र बनाया, है ना। तेन वज्रेण देवराज इंद्रो वृत्रासुरस्य वधम चकार, और उस वज्र की सहायता से देवराज इंद्र ने वृत्रासुर का वध किया। ठीक है। एतेन महता त्याग मही मभ्याम Maharshi dadhichi अद्यापि सादरम सम्मान्यते यश शरीरेण च अद्यापि जीवति, है ना। कहते हैं कि इस तरह से जो महान त्याग, इतने महान त्याग महिमा से Maharshi dadhichi आज, आज भी आदर के साथ सम्मानित किए जाते हैं और यश शरीर से आज भी वे जीवित हैं, अमर हैं। परोपकाराय संताम विभूत्यः, सज्जनों की विभूति परोपकार के लिए होती है। विभूत्याः अर्थात विभूति, है ना, धरोहर भी होता है विभूति का अर्थ। और तो इस तरह से परोपकार के लिए ही जो सज्जनों की विभूति होती है, धरोहर होती है, या जो सज्जन होते हैं वो परोपकार के निमित्त ही होते हैं। धन्यवाद।